असलाम आलेकुम नक्स नगेस चैनल में आज में अपने किछिन बनाने जा रही हूं बहुत ही तेस्टी और बहुत ही यंमी से चिकिन के श्रीजी टिक्या कबाब इन्हें बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए बनाने की शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले मैं चिकिन का कीमा एलिया है हम इसमें अध्रक लशन पेस्ट एड़ कर दोंगी कुटुरी हरी मिर्च बारिक चॉप की हुए प्याज बारिक चॉप की हुए धरिया पत्ता जीरा पाउडर काली मिर्च पाउडर गर्मसाला पाउडर धनिया पाउडर हल्डी नमक चिली फ्लेक्स दही दही का आपने जो एक्स्ट्रा पानी थे उनकाल लिया है नीम्बू का जूस थोड़ा सा बेचन थोड़ा सा तेल अब मैं इन अच्छे से मिक्स कर लूँगे मैं थोड़ा सा हाथ उपको ग्रीस कर लूँगी और मैं इसे तिक्या का शेव दोंगे अब मैं इसमें चीज क्यूब्स एड़ कर दूँगे और मैं इसको अच्छे से कवर कर दूँगे और इसको वापस में तिक्या का शेव दे दूँगे सारे हमें ऐसी ही बना लेना है ग्रीका शेव एड़्ड़ा प्रीप धिर सारे हमे और लेह लग दूँगे सारे हमें जब मैं लेवटे दूँगे और मैं बना लेवटे लेवटे तिक्या कर दूँगे थाल यावटे तो मैं सारे कबाब जो है वो बन चुके हैं अब मैं इने फ्राइ करूंगे तेल मैंने गरम कर लिया था अब में के कटकेस में चिकन कबाब रख दूंगे हमें इसे डी फ्राइ नहीं करना है शैलो फ्राइ करना है हमें तो अब एक साइड से हमारा फ्राइ हो चुका है तो अब हमें इसे दूश्रे साइड से फ्राइब करेंगे यह देखिए हमारा चिकन कबाब से जो है फ्राइ हो चुका है तो अब हम उसे रिकाल लेंगे देखिए चिकन चीजी कबाब जो है हमारे बन के तयार हो चुके है बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अमेजिंग बना है आप सब भी जरूर ट्राइ किजिएगा बहुत ही आसान से रेसिपी है अगर मेरे रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करिएगा और मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करिएगा